माँ की digital rasoi में आपको बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं तेने छठ पूजा पर बनवाली बहुत ही बढ़िया रेसिपी बनावा को बहुत ही आसान तरीको बता रही हूँ। थे ये रेसिपी ने पहले बनाई भी होई तो भी इस तरीका से नहीं बनाई होई, मारा तरीका से बनाओ तो बिल्कुल कम घी में बहुत ही बढ़िया बन तैयार होई। इन्हें एक बार बनार महीनों तक खा सको, बहुत ही बढ़िया है, बच्चों ने बहुत ज़्यादा पसंद आवे। तो थे भी एक बार इस तरीका से इन्हें ज़रूर बना देख जो। अगर थे हमारा वीडियो पसंद आवे तो इन्हें लाइक कर दीजिए और अब तक थे हमारे चैनल ने सब्सक्राइब नहीं करियो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बिहार में महीना पहले ही रेसिपी की तैयारियां शुरू हो जावे। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट रेसिपी है और हेल्दी भी होवे। पूजा में एक भोग लगावा के लिए गेहूं अच्छे से धोर सुखावे। इसे सूखबा के बाद में इन्हें पीस मोटो आटो तैयार करें। सबसे पहले गेहूं को मोटो आटो लिए, एक पाव आटो ले रही हूँ मैं, नहीं हो तो मैं थोड़ी सूजी मिला सको। आधा कटोरी सूखा नारियल ने बारीक काट डाल देवा, ते कद्दूकस कर भी ले सको। आधा कटोरी नारियल को बूरो डाला, 2 चम्मच सौंफ डाल देनी है। को मोटो आटो नहीं हो तो इनमें सूजी भी मिला सको। अब एक कटोरी दूध लेना है, दूध ने थोड़ा गर्म कर लेवा। इनमें एक कटोरी शक्कर डाल देनी है। शक्कर थोड़ी गल जाए तब तक चम्मच से हिलाते रहेवा। अब 2 चम्मच घी डाल देना है। घी ने आटा में अच्छे से मिला देवा। इनमें आधा कटोरी मलाई डाल देवा। दूध पे रोज जो मलाई इकट्ठी हो जावे मैंने निकाल फ्रिज में रख देनी है, वही मलाई मैं इनमें डाल रही हूँ। सारी चीजें ने अच्छे से मिला देवा, एक जीव कर देनी है इन्हें। अगर ते मलाई नहीं डालबो चाहो तो घी ज़्यादा डाल दीजिए, आधा कटोरी घी डालना है। पर मलाई डाल बनाओ तो भी एकदम बढ़िया बनकर तैयार होई। एक बार ही तरीका से जरूर बना देखजो, मोयन बढ़िया लागी तो ही बढ़िया बनकर तैयार होई। एक लिए या तो घी ज़्यादा डालना है या फिर मलाई डाल अच्छे से मिला लेना है। अभी मैं दूध डाल देवा और इन्हें मिला देवा। दूध ने एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करी डालना है। अब बचोड़ो नारियल को पूरो डाल देवा। नारियल को पूरो ऊपर से डालो तो दिखबा में बढ़िया दिखी। इन्हें अच्छे से मिला लेवा। अब सारी शक्कर डाल देनी है मैं।
अब थोड़ा सो आटो हाथ में लेवा, ये तरीका से दबार पेड़ो बना तैयार कर लेवा। अब जारो लेवा, इन थोड़ा सो दबार डिजाइन बना लेवा। ये चाहो तो यान भी रख सको, पर दिखबा में बढ़िया दिखी। इस तरीका से सारे आटे का पेड़ा बना तैयार कर लेवा। गैस चालू कर देवा, तेल गर्म होने के लिए रख देवा। तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो इनमें पेड़ा डाल देवा। आंच ने धीमी रखनी है, सुनहरा होबा तक इन्हें तल लेवा। थोड़ी देर बाद में पलट देवा इन्हें। इन्हें हल्का हाथ से पलटना है, नहीं तो टूट भी सके। एक तरफ से अच्छे से सिकवा के बाद में ही पलटना है। बनाते समय आंच ने थोड़ी कम रखनी है, नहीं तो अंदर से कच्चा रह सके। तो ये तरीका से पलट देना है और अच्छे से सेक कर तैयार कर लेना है। सुनहरो कलर आ जाए तब तक इन्हें सेकना है। बाहर से एकदम सख्त है और अंदर से सॉफ्ट है। बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार ही है। आटा में मैदो और सूजी मिलार भी इन्हें बना तैयार करा जावे, पर मोटो आटो ले हो तो सिर्फ आटा से भी बनकर तैयार हो जावे और बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लागे। तो थे भी एक बार इस तरीका से ज़रूर बना देखजो। एकदम बिस्किट की तरह टेस्ट है, बच्चे ने बहुत ज़्यादा पसंद आई। एक बार बना महीनों तक खा सको, खराब भी नहीं होवे। ये तरीका हम सारा ने तड़ा तैयार कर लेना है। इन्हें बिहार में thekua केवे, अब शक्करपारा भी कह सका और भी बढ़िया दिखे इसके लिए तो ऊपर से शक्कर भी डाल सको इनमें। पर हमारा तरीका से बनाओ तो भी बहुत ही बढ़िया दिखी और खाबा में तो बहुत ज़्यादा ही स्वादिष्ट है। तो थे भी हमारा तरीका से ज़रूर बना देखजो। हमारा वीडियो तेने पसंद आयो तो ने अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर दियो। मिला एक नया वीडियो में नई रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।